अब ये cms का क्लास थर्ड का FORMATIVE ASSESSMENT का पहला क्वेश्चन देखिए, इसमें क्या है, अभी इधर फोकस करते हैं। Frame the division and multiplication sentence, इसको डिवीजन और मल्टीप्लिकेशन में रखो। देखिए बच्चे ने लिखा है फोर इंटू थ्री और यहाँ इलेवन लिख दिया इसलिए कट गया। यहाँ ट्वेल्व डिवाइड बाई थ्री या फोर सही तो है लेकिन कुछ मसला है। देखिए अच्छा, एक सर्कल में कितने हैं? एक सर्कल में थ्री है पहले, एक दो तीन, ठीक। पहले सर्कल में कितने हैं? थ्री। चाहे आप यहाँ थ्री लिखिए चाहे यहाँ फोर लिखिए, कोई मसला नहीं। तो आप चाहे यहाँ थ्री लिख दिए। एक सर्कल में कितने हैं? थ्री। और टोटल कितने सर्किल हैं?
Four.
Four. कितने सर्किल हैं? फोर। थ्री इंटू फोर यानी थ्री फोर ज़ा
Three, four,
twelve, कितना हो गया?
twelve.
Twelve. आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं और आप इसको ऐसे भी कर सकते हैं। टोटल कितने सर्किल हैं? फोर, ठीक, इंटू और हर सर्कल में कितना है? तीन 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 है ना, तो फोर टाइम्स थ्री या three four times three four times हो गया या फोर टाइम्स थ्री, तो दोनों का मतलब ही ट्वेल्व आएगा, ठीक है, क्लियर है। और यहाँ पे क्या लिखना है? डिवाइड के निशान। तो डिवाइड के निशान का मतलब भाई टोटल कितने हैं गिन लो, टोटल कितना आया? ट्वेल्व। कितना आया?
Twelve.
Twelve. तो आपने ट्वेल्व लिखा, ट्वेल्व लिखा, टोटल जो आएगा वो ट्वेल्व और डिवाइड बाई हर एक में कितने हैं? थ्री, तो थ्री से डिवाइड किया तो थ्री फोर द ट्वेल्व। अगर आप इसको ऐसे करें ट्वेल्व डिवाइड बाई फोर लिखें तो टोटल हैं कितने, कितने सर्कल हैं? फोर। तो यहाँ पे आ जाएगा फोर थ्री द ट्वेल्व। क्लियर हो गए, समझ में आ रही बात? अब ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी, कोई भी चीज़ लिखिए, दोनों सही है। ओके, अब यही बात याली, यहाँ पे क्या बात, आपको तीन नंबर दे दिए गए हैं, है ना, तीन नंबर दे दिए गए हैं। ये cms का पेपर है, देखिए कितना अच्छा आता है, टेक्निकल थोड़ा सा अच्छा होता है, पैटर्न इनका थोड़ा बाहर से बन के आता है दूसरे तरीके से। तीन नंबर दिए गए हैं, अब इन तीन नंबरों को कह रहे हैं इन्हीं किसी दो नंबरों को, मतलब इन्हीं तीनों में से आंसर ये होगा, इन्हीं तीनों को क्वेश्चन बनाना है। तो जैसे एट और सिक्स और फोर्टी एट, तो कह रहे हैं मल्टीप्लाई का निशान लगाए, तो आपने इधर चाहे सिक्स लिखिए, चाहे इधर सिक्स लिखिए, चाहे इधर एट लिखिए, चाहे इधर एट लिखिए। अगर सिक्स से एट को मल्टीप्लाई करेंगे क्या आएगा, यही नंबर यूज़ करने हैं, तीन नंबर। तो सिक्स से एट को मल्टीप्लाई किया फोर्टी एट आएगा, ये देखिए आ गया, यही तीन नंबर यूज़ किया ना, एट सिक्स है ना फोर्टी एट, तो सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट। और आपने आपकी एट पहले लिख दिया, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, क्योंकि मल्टीप्लाई यहाँ भी करना है, लेकिन यहाँ पे क्या करना है, डिवाइड करना है। क्या करना है, डिवाइड। डिवाइड से पहले हमेशा ज़्यादातर बड़ा नंबर होता है, जो डिवाइड से पहले होता है वो क्या होता है, डिवाइड के निशान से पहले जो लिखा होता है वो डिवाइड डिविडेंड होता है, और डिवाइड के निशान के बाद जो होता है डिवाइज़र होता है। जो चीज़ यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें, ठीक है। देखिए जो, जो डिवाइड के निशान के अंदर लिखा है ये डिविडेंड है, जो डिवाइड के निशान के बाहर लिखा है ये डिवाइज़र है। ये जो आंसर आता है ये क्वोशेंट होता है, लिख दिया, और जो नीचे बचता है ये रिमाइंडर होता है, देखिए लिख दिया, ठीक है। तो डिविडेंड ये हो गया, डिवाइज़र ये हो गया बाहर वाला, और ये क्वोशेंट ही आंसर है, जो चाचा है वही भतीजा है, जो आंसर है वही क्वोशेंट है, जो क्वोशेंट है वही आंसर है, ठीक है। और ये रिमाइंडर है, ठीक। तो हम यहाँ पे थे, तो डिवाइड में मसला यहाँ पे चल रहा था कि भाई इन्हीं तीनों नंबर को यूज़ करना है, तो डिवाइड के पहले हमेशा बड़ा नंबर यूज़ करिए इस तरह के केसेस में छोटे क्लास में। तो 48 आपने यहाँ पर लिखा, 48 को एक बार आप 8 से डिवाइड करिए, जो आंसर आएगा वो लिख दिए, और 48 को एक बार आप 6 से डिवाइड करिए। 48 को आपने 6 से डिवाइड किया यहाँ से, तो आंसर ये आएगा सिक्स एट ज़ा फोर्टी एट, है ना। तो आंसर यहाँ पे 8 लिख दिया। अब की फिर से 48 लिखिए, यहाँ पे क्या लिखेंगे, 48 कोई और नंबर नहीं ले सकते, इन्होंने कोई और नंबर ले लिया इसलिए गलत हो गया। तो 48 लिखा, ये 48 यहाँ लिखा, एक बार 6 से डिवाइड कर सक चुके हैं, अब 8 से करेंगे, यहाँ पे क्या लिखना चाहिए, 8 से। तो 8 के टेबल में 48 कितनी बार में आता है, इसका मतलब इसका टेबल पढ़ते हैं इतनी बार कि ये आ जाए, ठीक है। तो एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट कितना हो जाएगा, यहाँ पर नहीं लिखना चाहिए, हम यहाँ पर लिख दे रहे हैं, ठीक है, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट। तो समझिए कैसे क्वेश्चन आएगा, बच्चों को ऐसे ही समझाना चाहिए cms के कि कैसा क्वेश्चन आ सकता है ताकि उनको पता चले। बाकी हम नीचे बता ही चुके हैं, बाकी क्वेश्चन से हैं नेक्स्ट वीडियो में बता दे रहे हैं, किसी बच्चे का था ये, बताते हैं नेक्स्ट वीडियो।